पाकिस्तान को इस बात का डर अब सताने लगा है कि अगर नरेंद्र मूदी फिर से एक बार पीएम बने तो पाकिस्तान का क्या होगा बीते दस सालों में पाकिस्तान को लेकर भारत एक्रसिव रुख अपनाए हुए है और अब जैसे जैसे चुनाव खत्म हो रहे हैं पाकिस्तान में पीएम मूदी और पाकिस्तान को लेकर उनके बयानों की चर्चा शुरू हो गई है पाकिस्तान के विश्यसगे इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि अगर नरेंदर मोदी फिर से एक बार प्रधान मंत्री बने तो पाकिस्तान का क्या होगा आपको बताएं तो प्रधार मंत्री नरेंदर मोदी के घर में घुसकर मानने वाले बयान से पाकिस्तान के अंदर खौफ अभी खत्म नहीं हुआ है पाकिस्तान ने अब पिये मोदी के इस बयान का जिक्र सैंक्तुराश्चु के मंच पर किया है सहिक्तुराश्ट में पाकिस्तान के उस्थाई प्रतिनी थी मुनीर अकरम ने आरोप लगाया है कि भारत पाकिस्तान के अंदर घुसकर लोगों को मार रहा है अकरम ने संग्तुराश्ट में भारत के प्रधानमंत्री मोदी के उस बयान का जिक्र किया है जिसमें उन्होंने कहा था कि ये नया भारत है आतंकियों को उसके घर में घुसकर मारता है अकरम ने समर्थकों से कहा था कि आज भारत के दुश्मन जानते हैं कि ये मोदी है ये नया भारत है ये नया भारत घर में खुसकर मारता है इसके साथ ही पाकिस्तान भारत को लेकर इतना डरा हुआ है कि उसने कनाडा और अमेरिका में मारे जा रहे आतंकियों की हत्या का आरोप भी भारत पर लगा दिया है हलाकि साइट राष में भारत की प्रतिनिधी रुचिरा कमबोज ने पाकिस्तान को ऐसा जवाब दिया कि पाकिस्तान की बोलती बंद हो गई रोचिरा कमबोज ने पाकिस्तान के आतंक सवर्थित ट्रैक रिकॉर्ड को United Nations के साबने खोल कर रख दिया रोचिरा कमबोज ने कहा कि हमने एक निश्यत प्रतिनिधी मंडल की टिपनियों से खुद को अलग रखने का फैसला किया है जिसमें नकेवर शिष्टाचार की कमी है बलकि उसकी हानिकारक प्रकृति के कारण हमारे सामोहिक प्रयासों में भी बाधा आती है क्या उस देश से नहीं पूछा जाना चाहिए जो सबसे संदिक दिट ट्राक रिकॉर्ड रखता है पाकिस्तान आतंकवाद के जरिये हर तरफ कलह फैलाता है शत्रुता पैदा करता है और दुनिया भर में सांस्कृतिक और धार्मिक परंपराओं की वकालत करने वाले सम्मान और सद्भाव के सार्व भौमिक मूलियों को कमजोर करता है दुनिया भर में आतंगवाद फैलाने वाले और आतंकियों के समर्थन के लिए पहचाने जाने वाला पाकिस्तान भारत पर आरूप लगाता है और हर बार उसे मुझ की खानी पड़ती है यूएन में पाकिस्तान जब भी बोलता है उसकी तरब से वही घिसा बिटा कश्मीर का पुराना राग अला पा जाता है लेकि नतीजा उसका कुछ नहीं निकलता ऐसे में अब फिर एक बार पाकिस्तान डरा हुआ है कि कश्मीर से धारा 370 हटाने के बार कहीं भारत कश्मीर को लेकर कोई और बड़ा ख़दम तो नहीं उठाएगा क्योंकि रक्षा मंतरी राजनात सेंग ग्रह मंतरी अमिर्शा से लेकर पियमोदी तक कश्मीर के मामले पर जब भी बोलते हैं खुल कर बोलते हैं और तब पाकिस्तान की नींद उड़ जाती है